चंद्र चूर सिंग ने कई बड़े कलाकारों के साथ किया काम, इस एक गलती ने बना दिया गुम नाम चंद्र चूर सिंग, बॉलिवुड का ऐसा अभिनेता जुन्होंने कई फिल्मे की, लेकिन उन्हें बेह मुकाम हासिल नहीं हुआ जिसकी उन्हें उम्मीद थी उन्होंने बॉलिवुड के कई बड़े अभिनेताओं के साथ काम किया और शांदार फिल्में भी की हैं चंद्र चूर सिंग का जन्म दिन 11 अक्तूबर को होता है जन्म दिन के मुके पर हम आपको उनसे जुड़ी आस बातों के बारे में बताते हैं चंद्र चूर सिंग का जन्म 11 अक्तूबर 1968 को हुआ था उन्होंने अपने करियर की शुरूआद अमिताब बच्चन की फिल्म तेरे मेरे सपने से की थी अमिताब बच्चन इस फिल्म के निर्माता थे यह फिल्म साल 1996 में आई थी चंद्रचूर सिंग की पहली फिल्म बॉक्स आफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी इसके बाद वह अभिनेत्री तबू के साथ फिल्म माचिस में नजर आए इस फिल्म में उनके अभिनेक को परदे पर खूब पसंद किया गया था इसके बाद चंद्रचूर सिंग दाग, दफायर, जोश और क्या कहना सहिद बलिवुड की कई शांदार फिल्मों में नज़र आए चंद्रचूर सिंग ने कुछ हिट फिल्में देने के बाद बलिवुड से दूरी बना ली थी उन्होंने एक इंटरव्यू में फिल्मों से दूर आने की वज़े भी बताई थी उन्होंने कहा था मैं कुछ अच्छे रोल करना चाहता था मेरे पास कही ओफर आए लेकिन मुझे कुछ अलग रोल का इंतजार था वह नहीं आये तो मैंने फिल्मों से दूरी बना ली करीम भेक दरजन फिल्में करने के बाद चंदरचूर सिंग अचानक बॉलिवुड से गायब हो गए उन्हें फिल्मों में काम मिलना बंद हो गया साल 2000 में चंदरचूर का एक भयानक एकसिडेंट हो गया वह गवा में बोट राइडिंग कर रहे थे तभी यह हादसा हुआ और उनके कंधे बुरी तरह जखमी हो गए इसके बाद तो चंदरचूर का करीयर ठप पड़ गया इस हादसे से उबरने में चंदरचूर को करीब 10 साल लग गए उन्होंने फिल्म चार दिन की चाननी से वापसी की लेकिन ये फिल्म फ्लॉप हो गई बतादे की चंदरचूर ने क्लासिकल म्यूजिक सीखा हुआ है